मौँ में पास्पोर्ट वेरिफिकेशन के लिए पुलिस का गंदा खेल जारी है इस्टिंग के जरीए वेरिफिकेशन के नाम पर जारी पुलिस की रिश्वत खोरी का खुला खेल सामने आया है गौदरबे के पुलिस पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए हर किसी से 12.00 रुपए चार्ज करती है और ये रुपए कोई सरकार की तरफ से तै किया हुआ शुलक नहीं है बलकि ये पैसा पूरा का पूरा पुलिस की जेब में जाता है यानि रिश्वत और वो भी खुलियां जो शक्स वेरिफिकेशन कराने आता है उनसे वहां मौझूर दरोगा साहब 12.00 रुपए की डिमांड करते हैं हालकि इस डिमांड में भी भाब तोल लोगों से खुलियां किया जाता है और आकर में 12.00 नहीं तो इसके असपास की राशी को लेकर उशक्स का पासपोर्ट वेरिफिकेशन कर दिया जाता है इस वीडियो में हरांग करने वाली बात ये भी है कि दरोगा साहब खुद बता रहे हैं और आप खुद ही देखिए कि किस तरह बेश्यर्मी से शाप्रों तक से रिश्वक लेने से पुलिस वाले नहीं चूक रहे चले दिखाते हैं आपको खुद को इमांदार कहने वाली खाकी की खुले आम भश्टवचार करने वाली ये तस्वीरे ये देखिए ये प्रणी जानकारी रास्ता नहीं है तो में नहीं लेगे तो ये करेंगे नहीं मसमर है आम को आणने वाली लड़कों का धर जानते हैं अब उतना दे देंगे न तो यहां से तो बार जयस्ट करा कर दोते हैं अर जयस्ट करना यह पड़ेगा उन्हों तो उतना उन्हों वाला तो देना यह पड़ेगा अभी ना रिश्व को ज़िए कि इसको दिये थे क्यों पैसा लिए क्यों पैसा लिए क्यों पैसा ले रहे हैं